Hello friends, welcome to YouTube news podcast. आज बहुत हैवी हार्टेडली मैं ये पॉडकास्ट बना रही हूँ क्योंकि टॉपिक ही कुछ ऐसा है। थंबनेल में तो आपने देख लिया होगा, हेल्प प्लीज़ हेल्प मी। आखिर क्या चीज़ है ये, कौन हेल्प मांग रहा है? तो जो हेल्प मांगने वाली है ये ये है इंडिया की लेडीज़ जिन्हें शादी के बाद पढ़ने की परमिशन मिली हुई थी, बट अब बहुत ही जो हाईलाइटेड केस चल रहा है हमारे इंडिया में sdm वाला, उस वजह से जो उनकी लाइफ पे अफेक्ट हुआ है, जो उनकी लाइफ चेंज हुई है, वो हम देखेंगे इस पॉडकास्ट में। एक्चुअली मुझे बहुत सारे डीएम्स, बहुत ऐसी वाइफ्स के डीएम आए कि आप प्लीज़ ऐसा कुछ हमारे लिए बनाइए, हमारे लिए आवाज़ उठाइए कि हमारी क्या गलती है इसमें। तो वो सब मैसेजेस पढ़ पढ़ के रियली दिल बहुत दुख रहा था कि सच में करे एक भरे दूसरा, वैसा वाला सीन हो गया है। तो इस पॉडकास्ट में मैं एक सवाल पूछना चाहूँगी स्पेशली टू हस्बैंड्स जो अपनी वाइफ को परमिशन दे रहे हैं शादी के बाद पढ़ने की, और अब कई हस्बैंड्स ने बैकआउट कर लिया है अपना ये decision after seeing that SDM वाला केस। तो मुझे उनसे स्पेशली सिर्फ एक सवाल पूछना है, उसका जवाब कमेंट्स में दे सकते हैं तो ज़रूर दीजिए, और ये सवाल सबके लिए खुला है। क्या ये फर्स्ट केस है हमारे इंडिया का कि wife has cheated on husband? पहले ऐसा कभी केस ही नहीं हुआ है जिसमें वाइफ ने हस्बैंड पे चीट किया है। तो इसमें पढ़ाने और नहीं पढ़ाने वाली तो बात ही नहीं आती है। आप लोगों को ऐसा क्यों लगता है? जो भी बैकआउट कर रहे हैं अभी अपने वाइफ के फर्दर स्टडीज़ के लिए, उन लोगों को ऐसा क्यों लग रहा है कि अभी ये भी पढ़ेंगी आगे और हमारे साथ भी ऐसा होगा? ऐसा नहीं होता है, ये हर एक के नेचर पे डिपेंड करता है। चलो एक एग्जाम्पल आप सपोज कर लीजिए, अगर वो sdm के हस्बैंड ने उनको पढ़ा लिखा के यहाँ तक नहीं लाया होता तो क्या गारंटी है दस बारह साल जितने भी उनके शादी को हुए हैं, बारह तेरह साल बाद वो डिच नहीं करती उनको, उसका कोई हंड्रेड परसेंट प्रूफ है क्या? तो एजुकेशन को बीच में क्यों लाया जा रहा है इस मैटर में, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है। सब चीज़ें खुद से क्यों रिलेट करी जा रही हैं वो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। देखिए, ये एक बेसिक नेचर होता है, जिसको डिच करना है ना वो कहीं से भी कैसे भी कर लेगा। सिर्फ पढ़ाई नहीं है कि आप उनको फर्दर स्टडीज़ के लिए भेज रहे हो इसलिए ये सब हो रहा है। बहुत सारी लेडीज़ जॉब करने भी जाती हैं, घर से बाहर रहती हैं या घर से बाहर उनको जाना पड़ता है, क्या क्या किस किस का बंद करवाएंगे। तो मेरे हिसाब से ये कोई सोल्यूशन नहीं है कि आप अपनी वाइफ्स का फर्दर स्टडीज़ बंद करें। आप सब लोग कमेंट्स में बताइए आप लोगों की क्या राय है। प्लीज़ उन लड़कियों के सपोर्ट में कुछ लिखिए जो आज रो रही हैं सिर्फ इस वजह से कि किया किसी ने है और सज़ा उनको मिल रही है। आज के लिए बस इतना ही, मिलूंगी फिर बहुत जल्दी। Thanks for tuning into this podcast. Bye till then, like, subscribe, comment and share. Subscribe के आगे घंटी वाला आइकन ज़रूर प्रेस करिए।